मेरे प्यारे दोस्तों, कल प्रधानमंत्री की सुरक्षा में जो देखने को मिला, इसमें कई बयानबाजी भी देखने को मिल रही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने फोन करके प्रधानमंत्री का हाल पूछा और प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की मुलाकात भी हुई, जिनमें सारी बातों की समीक्षा की गई। राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री को लेकर चिंता जताई। गृह मंत्रालय एक्शन में आ गया है। पंजाब सरकार से जवाब मांगा गया है और सुप्रीम कोर्ट में याचिका भी डाल दी गई है। इन सब पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इसे पंजाब सरकार को बदनाम करने के लिए षड्यंत्र बताया है। बीजेपी की योजना बताया और कहा कि कुर्सियां खाली थी तो वहां क्यों जा रहे थे। उन्होंने कहा कि भटिंडा वापस आकर पीएम ऐसे बयान देते हैं कि मैं सुरक्षित वापस लौट आया, इस पर धन्यवाद। क्या आपकी गाड़ी पे पथराव हुआ था? क्या आपको काले झंडे दिखाए गए थे? ऐसी क्या घटना घट गई थी जिसके लिए आपको ऐसी बयान देने की जरूरत पड़ी? इसका मतलब है कि आप विशुद्ध रूप से राजनीति कर रहे हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री जब भटिंडा पहुंचे तो उन्होंने अधिकारियों को बोला था कि अपने मुख्यमंत्री को कह देना कि मैं सुरक्षित लौट आया, इसके लिए धन्यवाद। जहां प्रधानमंत्री का काफिला रुका था वहां से 10 किलोमीटर की दूरी के बाद ही पाकिस्तान की सीमा शुरू होती है। प्रधानमंत्री के काफिले के थोड़े आगे ही प्रदर्शनकारी लाठी, तलवार और डंडे आदि लेकर प्रदर्शन कर रहे थे। वहां पे कुछ भी हो सकता था। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री को इतना नीचे नहीं गिरना चाहिए था, इतना नीचे आकर बयान नहीं देना चाहिए था कि जान बच गई। राजनीतिक लाभ के लिए इस तरह का बयान दिया गया है, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। कुछ इस तरह की ही घटना बंगाल में हुई थी, जब टाटा इंडिगो की कंपनी को बंगाल में लगाना चाहते थे, पर ममता बनर्जी ने ऐसा होने नहीं दिया। वैसा ही कुछ पंजाब में हुआ है। प्रधानमंत्री पंजाब के लिए बयालीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए का सौगात लेकर गए थे, पर उन्होंने वहां रैली और स्मृति स्थल पर पहुंचने ही नहीं दिया गया। प्रधानमंत्री को ही निशाना बनाया जा रहा है। इस पर अपनी राय जरूर दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें।